Hello students, this is Shruti और मैं एक बार फिर आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ जो कि पाउडर्स टॉपिक के पार्ट फाइव से रिलेटेड है। उसका तीसरा सब पार्ट है कह सकते हैं। पार्ट फाइव में हम ग्रैन्यूल्स और granulation मेथड देख रहे थे। इस वीडियो में पार्ट फाइव का जो तीसरा जो पार्ट है, पार्ट फाइव का सब पार्ट थ्री में हम granulation मेथड को कंटिन्यू करते, करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने granulation मेथड का एक टाइप देखा था, ड्राई मेथड। अब हम देखने वाले हैं वेट मेथड और लास्ट में देखेंगे एक, एक ओवरव्यू देखेंगे, कंपैरिजन कर लेंगे ड्राई मेथड और वेट मेथड में। So let's start. Granulation method मतलब पाउडर्स को ग्रैन्यूल्स में कन्वर्ट करने का जो प्रोसेस है उसे हम granulation मेथड कह रहे हैं। हमने दो टाइप के granulation मेथड देखे थे, ड्राई मेथड और वेट मेथड, जिसमें जो बेसिक जो डिफरेंस था वो बाइंडिंग एजेंट या फिर अगर जो ज़्यादा बेहतर वर्ड जो है वो है ग्रैनुलेटिंग एजेंट। तो जो ग्रैनुलेटिंग एजेंट का फ़र्क था, ड्राई मेथड में हम अलग से कोई ग्रैनुलेटिंग लिक्विड हम ऐड नहीं कर रहे थे, उसमें जो सिट्रिक एसिड जो कि one of the part of ingredient ही है, उस सिट्रिक एसिड की एक प्रॉपर्टी होती है एफ्लोरेसेंस की, मतलब उसकी प्रॉपर्टी होती है कि जैसे वो एटमॉस्फेयर के जो मॉइस्ट एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आता है वो वैसे ही वाटर लिबरेट करने लगता है, मतलब पानी छोड़ने लगता है और वही पानी हमको granulation के टाइम में काम आता है। जबकि वेट मेथड्स में हम अलग से एक ग्रैनुलेटिंग एजेंट ऐड कर रहे हैं जो कि अल्कोहल है, और अल्कोहल का हम नेचर जानते हैं कि वो वोलेटाइल होता है, वो नॉर्मल टेम्परेचर में भी उड़ जाता है, तो वो बाइंडिंग के बाद वो फॉर्मुलेशन में रहेगा नहीं, वो एवापोरेट हो गया रहेगा। ओके, तो आज अब इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सेकेंड वाला method, wet method. Wet method. In this method, the ingredients are mixed with alcohol to produce coherent mass. जितने भी इंग्रेडिएंट्स है वो चाहे ड्रग हो और ड्रग के साथ जो एक्सिपिएंट्स जो हम ऐड करते हैं वो एक्सिपिएंट जो कि पाउडर फॉर्म में है उसके साथ उनको बाइंड करने के लिए उनको एक साथ एक मास में कन्वर्ट करने के लिए, एक कोहरेंट मास में कन्वर्ट करने के लिए, मतलब एक गीला कह सकते हैं द्रव्यमान बनाने के लिए जो हम लिक्विड यूज़ कर रहे हैं वो है अल्कोहल का यूज़ करते हैं। और जिसे हम जब वो एक डो की जैसे आकार ले लेता है, एक शेप एक मास बन जाता है, कोहेरेंट मास बन जाता है, तब उसको सीव नंबर एट या टेन से, जनरली एट, सीव नंबर एट का प्रयोग होता है, उससे गुजारा जाता है। और हमें सीविंग करने के बाद या फिर स्क्रीनिंग करने के बाद हमको ग्रैन्यूल्स प्राप्त होते हैं। और ये जो ग्रैन्यूल्स है वो काफ़ी अच्छे, थोड़े बिगर साइज़ के होते हैं, मतलब around two point five six millimetre sieve number eight से अगर गुजारा जाए तो two point five six millimetre diameter वाले ग्रैन्यूल्स बनेंगे, जबकि अगर सीव नंबर टेन से गुजारा जाता है तो अप्रॉक्सीमेटली जो ग्रैन्यूल्स का डायमीटर जो है वो टू मिलीमीटर का होगा। तो हम देख रहे हैं कि जो ग्रैन्यूल्स हम एट नंबर में बना रहे हैं वो ज़्यादा बड़े साइज़ के हैं in comparison to sieve number ten. Okay, तो एक बार हमने जो वो वेट जो मास है, डैम मास है, जो नम जो द्रव्य मान जो बना है, मास बना है, उसको हम एक बार स्क्रीन कर देते हैं, सीव कर देते हैं। उसके बाद जो ग्रैन्यूल्स होता है उसको हम हॉट एयर ओवन में रख कर सुखाते हैं ड्राई करने के लिए। और जो टेम्परेचर होता है वो सिक्सटी डिग्री के आ, से ज़्यादा नहीं होता। ठीक है, तो फिर जो ये जो ड्राइड ग्रैन्यूल्स है उसे दोबारा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ड्राई मेथड में जैसे कि एक ही बार उसमें सीविंग की गई थी, यहाँ पर हम जो सूखे जो ग्रैन्यूल्स है उसको फिर से दोबारा हम सीव कर रहे हैं, फिर से एक छन्नी से गुजार रहे हैं। वो छन्नी हमको उस बेसिस पर निर्धारित होगी कि हमको कितने साइज़ का ग्रैन्यूल्स चाहिए, और जो ग्रैन्यूल्स बनेगा उसको हम बाद में जो कूल करने के बाद जो ग्रैन्यूल्स बनेगा उसको हम एयर टाइट वाइड माउंट कंटेनर्स में पैक कर देंगे। तो ये हम देख रहे हैं इस स्क्रीन में कुछ फिगर्स दिए हुए हैं, हमने डायग्रामेटिकली समझाने की कोशिश की है। पाउडर, ड्रग और एक्सिपिएंट लिया, साथ में अल्कोहल एज डाइल्यूएंट, जो ग्रैनुलेटिंग एजेंट है वो अल्कोहल है। जैसे ही हम उसको मिक्स करते हैं पाउडर और ड्रग और एक्सिपिएंट्स के साथ, तो हमको एक मिक्सिंग के बाद हमें मिल रहा है कोहेरेंट मास। उसको हम सीविंग कर रहे हैं, सीव नंबर एट से गुजारने के बाद हमें ग्रैन्यूल्स मिल रहे हैं, जिसको हम ट्रांसफ़र कर दे रहे हैं हॉट एयर ओवन में ड्राइंग के लिए।
जब वो ड्राई हो जाएगा, सूख जाएगा, फिर उसे ठंडा करने के बाद फिर से उसकी सीविंग की जाती है। और इस बार जो सीव है वो हम लार्जर नंबर का यूज़ कर रहे हैं। लार्जर नंबर का मतलब ही हुआ कि अब की बार जो हमें ग्रैनुल्स प्राप्त होंगे वो पिछले जो सीव नंबर एट से गुजरने के बाद जो ग्रैनुल्स बने हैं उससे छोटे आकार के होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो बार इसमें सीविंग हो रही है, जबकि ड्राई मेथड में हमने देखा था एक ही बार सीविंग हो रही है। और फाइनली ये जो ग्रैन्यूल्स हमको सेकेंड सीविंग के बाद जब मिलते हैं और सीव जो रहेगा वो उस आधार पर हम चूज़ करेंगे कि कितने साइज़ का हमको ग्रैन्यूल्स चाहिए, उस साइज़ पे डिपेंड करेगा। और जब once the sieving is second या फिर रीसीविंग is done तो जो ग्रैन्यूल्स है उसको हम फिर पैकेजिंग के लिए एक वाइड माउथ चौड़े मुँह वाले कंटेनर में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो कि एयर टाइट होगा। ओके, तो ये हो गया वेट मेथड। अब हम देख रहे हैं कि ड्राई मेथड भी हमने पहले देखा, वेट मेथड अभी देख रहे हैं। तो इसमें कुछ कुछ हमें डिफरेंस जो दिख रहा है उसको हम एक बार उसका ओवरव्यू कर लेते हैं। तो ये जो है ये इस टाइप के मैसेस आपने सीव्स वगैरह अलग अलग नंबर जो है जैसे ten, thirty five, sixty, one twenty, two thirty ये सब हम देख रहे हैं। ये अलग अलग टाइप के सीव्स हैं और इसका जो इसके सामने में उसका माइक्रोन्स में मैंने मिलीमीटर में साइज़ बताया, ये जो है यहाँ पर जो स्क्रीन में जो दिख रहा है वहाँ पर माइक्रोन्स में दिख रहा है पोर साइज़। और हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे जो मेस जो साइज़ है, जो सीव साइज़ है बढ़ रहा है, वैसे वैसे जो माइक्रोन है वो घटते जा रहा है। टेन का जैसे टू थाउजेंड माइक्रोन है, वैसे थर्टी फाइव का हम देख रहे हैं फाइव हंड्रेड माइक्रोन है, सिक्सटी का टू फिफ्टी माइक्रोन्स है, वैसे वैसे ही पोर साइज़ जो है वो घटते जा रहा है। Now finally हम देखते हैं कि ड्राई मेथड और वेट मेथड में एक जनरल जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है, कैसे होता है। <clears throat> दो सो ये दो मेथड है, ड्राई मेथड और वेट मेथड। उसमें जो सबसे बेसिक जो डिफरेंस होता है वो है ग्रैनुलेटिंग एजेंट का। तो पहले केस में ड्राई मेथड का जो लेफ़्ट साइड में दिख रहा है वहाँ पर हमने ड्राई मेथड से रिलेटेड पॉइंट्स लिखे हैं और वेट मेथड से रिलेटेड पॉइंट हमने राइट साइड में लिखे हैं। तो जो फर्स्ट पॉइंट है, जो बेसिस ऑफ डिफरेंस है, वो है ग्रैनुलेटिंग एजेंट यूज्ड।
तो granules produced without using granulating liquid. Dry method में जो ग्रैन्यूल्स बनते हैं उस वक्त हम ग्रैनुलेटिंग मेथड अलग से नहीं डालते फॉर्मुलेशन में। यहाँ पर जो ग्रैनुलेटिंग में मदद करता है वो है water of crystallization of citric acid. Citric acid जो एक एफ्लोरेसेंट पाउडर है वो ही वाटर रिलीज़ करता है और उसी वाटर से ग्रैन्यूल्स बनते हैं। जबकि वेट मेथड में जो है granules produce using granulating liquid, यहाँ पर ग्रैनुलेटिंग लिक्विड का यूज़ हो रहा है जो कि अल्कोहल है और वोलेटाइल नेचर का होता है, वो भाप बन के उड़ जाएगा। सेकेंड जो डिफरेंस, सेकेंड जो पॉइंट है वो देख लेते हैं। Dry granulation is used for compounds that are sensitive to moisture and heat. जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में ड्राई मेथड में देखा था कि हमने पहले पोर्सलिन डिश लिया, फिर उसमें उसको अच्छे से हीट किया, फिर उसमें सारे इंग्रेडिएंट्स जो ड्रग है साथ में सिट्रिक एसिड, टार्ट्रिक एसिड और सोडियम बाइकार्बोनेट डाला, फिर जो रिएक्शन के बाद वाटर लिबरेट हुआ, फाइनली वो एक मास में तब्दील हुआ, फिर उसको हमने सीविंग करके हॉट एयर ओवन में डाल दिया था। तो ये सारे प्रोसेस में हम देख रहे हैं कि जो हीट जो है वो हम डायरेक्टली हीट नहीं कर रहे हैं, जो पानी का जो भाप है उससे हम हीट कर रहे हैं। तो ऐसे और ना ही हम किसी लिक्विड का यूज़ कर रहे हैं ग्रैनुलेटिंग एजेंट में। तो ऑब्वियसली जो कंपाउंड, जिन कंपाउंड्स को हमको ग्रैन्यूल्स बनाना है ड्राई ग्रैनुलेशन का इस्तेमाल करके, वो ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो मॉइस्चर सेंसिटिव रहते हैं और हीट सेंसिटिव भी रहते हैं। जबकि वेट ग्रैनुलेशन जो है वो यूज़ तब होता है जब हमको पाउडर में मौजूद जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है उसको उसको ख़राब होने से रोकना हो। ठीक है, wet granulation is used to prevent degradation of active ingredients in the powder. काफ़ी दफ़ा अगर हीटिंग के वक्त चांसेस रहते हैं कि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स मौजूद है ग्रैन ग्रैन्यूल्स में वो हीट रेज्ड टेम्परेचर की वजह से डिग्रेड हो सकते हैं। ओके, तो ये था कौन सी किस टाइप की कंपाउंड्स हम आ, ध्यान में रखते हैं ड्राई मेथड या फिर वेट मेथड चूज़ करते वक्त। थर्ड पॉइंट है कि ये जो ड्राई मेथड है उसमें हम देखते हैं कि जो हम प्रीवियसली वे किए हुए जो इंग्रेडिएंट्स लेते हैं, जिन जितनी मात्रा में हम लेते हैं उतने ही जो मात्रा में हम सोचे रहते हैं कि एस्टिमेटेड वेट ऑफ ग्रैन्यूल्स बनेगा उसमें डिफरेंस रहता है। जो पाउडर फॉर्म में रहेगा जितनी सारे इंग्रेडिएंट्स उसको जो वे करेंगे और फाइनल जो ग्रैन्यूल्स बनने के बाद वे करेंगे तो वेट में डिफरेंस होगा, क्योंकि ग्रैन्यूल्स का वेट हम अल्टीमेटली कम पाएँगे in comparison to powder form. क्यों ऐसा होता है? क्योंकि इस ड्राई granulation मेथड के दौरान weight almost one seventh of weight जो है वो लॉस हो जाता है। क्यों लॉस हो जाता है? क्योंकि जैसे वो डैम मॉइस्ट मिक्सचर है जो बना हुआ है, जो नम, जो गीला जो मिक्सचर बना है, उसमें से जो वाटर है वो लिबरेट हो जाता है, उड़ जाता है, एवापोरेट हो जाता है, वाष्पीकरण हो जाता है उसका। और इसके कारण जो वाटर का वेट जो है उसको हमको माइनस करना पड़ रहा है यहाँ पर। साथ ही जो रिएक्शन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड जो बन रहा था वो भी वो भी रिलीज़ हो रहा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का भी जो वेट है वो भी माइनस हो रहा है। तो फाइनली जो ग्रैन्यूल्स बन रहे हैं उसका वे पाउडर फॉर्म से जो जितने भी हमने इंग्रेडिएंट्स लिया है पाउडर्स के फॉर्म में उससे कम रहेगा। जबकि वेट मेथड में ऐसा कोई chances of weight loss of weight of formulation नहीं होता। Such chances of loss of weight is not occurring in wet method granulation. Okay, fourth point है dry मेथड के under resieving is not done while in wet method resieving is done. Resieving से हम आ, इसका ये तात्पर्य है कि दोबारा हम उसको छन्नी से पास कर रहे हैं। वेट मेथड में हम दो बार पास करते हैं, रीसीविंग करते हैं छन्नी से। तो पहला जो हम छन्नी से पास करते हैं वो वेट मास रहता है, गीला जो मास रहता है उसको पास करते हैं, जो कि सीव नंबर एट मोस्टली रहता है, जिसका पोर साइज 2.36 मिलीमीटर का होता है। अब दूसरी बार जो हम ड्राई करने उसी ग्रैन्यूल्स को सीव नंबर एट के से बने जो ग्रैन्यूल्स हैं उसको ड्राई करने के बाद hot air hot air oven में ड्राई करने के बाद उसको फिर से हम हायर सीव नंबर के थ्रू पास करते हैं। मतलब एट सीव नंबर एट से वो हायर नंबर का होगा ताकि हमको छोटे साइज़ ऑफ ग्रैन्यूल्स मिले। ठीक है, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वेट मेथड में रीसीविंग हो रही है जबकि ड्राई मेथड में रीसीविंग नहीं होती है। ठीक है, तो देख जो फिफ्थ पॉइंट है वो रिलेटेड टू फोर्थ पॉइंट है कि अब हम अगर कंपेयर करेंगे ग्रैन्यूल्स को जो ड्राई मेथड से बने हुए हैं और ऐसे ग्रैन्यूल्स जो वेट मेथड से बने हुए हैं, तो हम देखेंगे कि जो वेट मेथड से जो ग्रैन्यूल्स बने हुए हैं वो ज़्यादा अच्छे शेप में होगा। पहली बात तो उसकी डबल सीविंग हुई है, रीसीविंग हुई है, तो वो प्रॉपर शेप में होगा और प्रॉपर राउंड स्फेरिकल शेप में है। मतलब ये अच्छे से वो उसकी जो फ्लो प्रॉपर्टी है, मतलब प्रवाह, मतलब बॉटल से जैसे हम उसको किसी कंटेनर में स्पून में पोर कर रहे हैं, डाल रहे हैं, तो उसका फ्लो बहुत स्मूथ होगा क्योंकि वो ज़्यादा बेहतर स्फेरिकल शेप में है वेट ग्रैन्यूल से, वेट मेथड से बने ग्रैन्यूल्स। जबकि जो ड्राई मेथड से बने जो ग्रैन्यूल्स होते हैं, जिसको एक बार सीव से गुजारने के बाद हम ड्राई भी करते हैं बाद में और उसको डायरेक्टली पैकेजिंग में डाल दिया जाता है, उसका जो सरफेस रहेगा, ऐसे ग्रैन्यूल्स का जो सरफेस रहेगा वो थोड़ा रफ रहेगा, वो उतना प्रॉपर शेप में नहीं रहेगा। तो ये ग्रैन्यूल्स की जो शेप और उसकी क्वालिटी, फ्लो प्रॉपर्टीज़ के बारे में इस पॉइंट में डिस्कस किया गया है, जो कि कुछ हद तक जो फोर्थ पॉइंट है रिसीविंग, उस पर डिपेंड करता है। ये लगभग कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो हमने अभी तक इस वीडियो में और प्रीवियस वीडियो को देखने के बाद जो हमें डिफरेंस पता लगी वो हमें हमने इस स्क्रीन में डिस्कस कर लिया है। तो I hope आपको ये डिफरेंस आपको समझ में आया है, ड्राई मेथड क्या होता है, वेट मेथड क्या होता है। तो यहीं पर हमारा जो granulation वाला टॉपिक है, granulation मेथड वाला जो टॉपिक है यूनिट Powders का, वो कंप्लीट होता है। सो, अब नेक्स्ट टॉपिक हम डील करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि लिक्विड डोसेज फॉर्म है और लिक्विड डोसेज फॉर्म का भी monophasic liquid dosage form. Thank you.